नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश पुलिस एग्जाम 2022 17 जनवरी 2022 में फर्स्ट और हाँ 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 हाँ।
नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश पुलिस एग्जाम 2022 17 जनवरी 2022 में फर्स्ट और हाँ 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 हाँ।
नेक्स्ट देखते हैं, महाधिराज की उपाधि किसने धारण की थी? महाधिराज की उपाधि किसने धारण की थी? तो यही यहाँ आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त। किसने धारण की थी? समुद्रगुप्त ने। समुद्रगुप्त को क्या कहा जाता है? समुद्रगुप्त है जो भारत का नेपोलियन, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का जनसंख्या घनत्व कितना है? यहाँ जनसंख्या घनत्व पूछा है तो 236 वर्ग किलोमीटर है मध्य प्रदेश का घनत्व है। आग के जलने के लिए किस देश की उपस्थिति होना अनिवार्य है? यहाँ किसकी उपस्थिति होना अनिवार्य है? आग के जलने के लिए किसकी उपस्थिति अनिवार्य है? तो ऑक्सीजन।
ऑक्सीजन की उपस्थिति के कारण ही आग जलती है। किसके कारण? ऑक्सीजन की। ऑक्सीजन की यदि उपस्थिति नहीं होगी, ऑक्सीजन अनुपस्थित होगी तो हम आग नहीं जला सकते। नेक्स्ट देखते हैं, किसी गेंद का ऊपर से नीचे गिरना किसका उदाहरण है? कोई गेंद है ऊपर से नीचे गिर, गिरना किसका उदाहरण है? तो यहाँ आंसर हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल। दूषित भोजन ग्रहण करने से कौन सी बीमारी होती है? दूषित भोजन हम जब खाना खाते हैं तो कौन सी बीमारी हो जाती है? डायरिया। कौन सी बीमारी हो जाती है? डायरिया हो जाती है। अनिल काकोडकर वैज्ञानिक हैं। अनिल काकोडकर का जन्म है जो किस स्थान से संबंधित है? कहाँ हुआ था? तो बड़वानी। परमाणु ऊर्जा वैज्ञानिक हैं। परमाणु ऊर्जा वैज्ञानिक हैं अनिल काकोडकर। नेक्स्ट देखते हैं, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? यहाँ पूछा गया है प्रथम प्रथम विश्व युद्ध है जो 1914 से 1918 के बीच हुआ था। 1914 से 1918 के बीच। 1919 में क्या आया था? रोलेट एक्ट आया था 1919 में। नेक्स्ट देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहाँ है? भारत का जो सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम, और यह है जो राउरकेला उड़ीसा में बन रहा है, बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम उड़ीसा। छतरपुर जिले का लिंगानुपात कितना है? यहाँ पूछा गया है छतरपुर जिले का लिंगानुपात कितना है? आठ सौ चौरासी। आठ सौ चौरासी है जो इसका लिंगानुपात है छतरपुर जिले का। कर्नाटक संगीत के प्रथम गुरु कौन थे? कर्नाटक संगीत के प्रथम गुरु कौन थे? तो यहाँ है पुरंदर दास, सही आंसर हो जाएगा पुरंदर दास। नेक्स्ट देखते हैं, टेस्ट क्रिकेट की प्रथम भारतीय कप्तान कौन है? कौन थी? टेस्ट क्रिकेट की जो प्रथम भारतीय कप्तान कौन थी? शांता रंगास्वामी सही आंसर हो जाएगा। शांता रंगास्वामी है जो टेस्ट क्रिकेट की भारतीय महिला कप्तान हैं, शांता रंगास्वामी। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? हम देख चुके हैं, भारत का नेपोलियन है जो समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। शिवेंद्र सिंह किस खेल से संबंधित हैं? शिवेंद्र सिंह हैं जो हॉकी से संबंधित हैं और ये कहाँ की हैं? ग्वालियर की। कहाँ की हैं? ग्वालियर की हैं। शिवेंद्र सिंह हैं जो हॉकी से संबंधित हैं और ग्वालियर की हैं। एजाज पटेल हैं जो किस देश की खिलाड़ी हैं जिन्होंने हाल ही में टेस्ट में दस विकेट लिए हैं? एजाज पटेल हैं जो न्यूजीलैंड की खिलाड़ी हैं। कहाँ की? न्यूजीलैंड की खिलाड़ी हैं जिन्होंने हाल ही में टेस्ट में दस विकेट लिए हैं। कितने विकेट लिए हैं? दस विकेट लिए हैं। इतने ही क्वेश्चन हम तक पहुंच पाए थे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।